नमस्कार दोस्तों, आज मेरी किचन में बन रहा है सीजनेबल अचार, जो लबेड़े का अचार है। अगर आप पूरी ट्रिक के साथ और पूरी सावधानी से बनाएंगे तो ये लंबे समय तक चलेगा। साल भर तक आप इस अचार का मज़ा ले सकते हैं। मार्केट में ये आसानी से मिल जाते हैं और इन्हीं दिनों गर्मियों में ही मिलते हैं। तो ये देखिए, हमारे यहाँ तो इसको लबेड़े बोलते हैं, कहीं इसको Gunde बोलते हैं, कहीं इसे लुसेड़े बोलते हैं और कहीं पर इसको कुछ और नाम से भी बोलते हैं। आपके यहाँ पर किस नाम से बोलते हैं मुझे नहीं पता। जो भी नाम से बोलते हो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो ये इसी तरीके से गुच्छे में पेड़ पर लगते हैं। तो जब हम लबेड़े खरीदेंगे मार्केट में तो अच्छे ताज़े खरीदेंगे, ज़्यादा पुराने नहीं खरीदेंगे। और इनको अच्छे से हम वॉश कर लेंगे और इनको इस तरीके से हम डंडी में से अलग करेंगे। जब हम डंडी में से अलग करेंगे तो इसकी कैप बिल्कुल भी अलग नहीं होनी चाहिए, कैप इसी पर ही लगी रहनी चाहिए। और जो ख़राब होंगे, टूटे होंगे और जिसकी कैप अलग हो गई हो, उन लबेड़ों को हम अलग कर देंगे, वरना इन ख़राब लबेड़ों के कारण हमारा अचार ख़राब भी हो सकता है। तो इनको हम सबसे पहले अलग कर देंगे। फ्रेश लबेड़े हम ले लेंगे। अगर इनकी कैप अलग हो जाएगी तो इसमें से एक लिस लिसापन निकलने लगेगा, जिससे हमारा अचार ख़राब हो जाएगा, इसमें पानी चला जाएगा। तो देखिए, भगोनी में मैंने पानी गर्म करने रख दिया था, पानी उबल गया है। इसमें थोड़ी सी हम हल्दी डालेंगे और इन लबेड़ों को हम डाल देंगे। हल्दी डालने से इसका कलर बिल्कुल बरकरार रहता है। और इन लबेड़ों को हम सिर्फ इतना ही बॉईल करेंगे, करीब फिफ्टी परसेंट। ज़्यादा हमें ओवर कुक नहीं करना है, वरना ये कैप इसकी निकल जाएगी और लबेड़े जो हैं हमारे फट जाएंगे और इसमें पानी चला जाएगा। तो इस चीज़ का हमें बहुत ध्यान रखना है, वरना हमारा अचार इससे ख़राब हो सकता है। तो देखिए, हमने इन्हें कुक कर लिया है। हल्का सा इसको हम दबा कर देखेंगे, देखिए हो गए हैं। अब इनको हम तुरंत ही किसी चलनी में निकाल लेंगे, जिससे इसका सारा पानी अलग हो जाएगा और पानी को हम फेंक देंगे। और लबेड़े हम पंखे के नीचे कपड़े पर फैला देंगे। करीब दो घंटे के लिए हम इनको पंखे के नीचे फैला देते हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे, इसमें थ्री टेबल स्पून हम सौंफ लेंगे और वन टेबल स्पून इसमें जीरा लेंगे और हाफ टी स्पून इसके लिए हम काली मिर्च लेंगे और इसको हम हल्का हल्का सा सेक लेंगे। ऐसा करने से मसालों में खुशबू बहुत अच्छी आती है और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो मसाले आप जब भी अचार में डालें किसी में भी, तो आप हल्का सा रोस्ट करके डालें और ऐसा करने से इसमें जो नमी होती है वो भी ख़त्म हो जाती है, तो हमारा अचार भी ख़राब नहीं होता है। तो इसको हमें ज़्यादा नहीं सेकना है, इसका कलर चेंज नहीं करना है, हमें सिर्फ इसे हल्का हल्का सा सेकना। देखिए, सौंफ हमारी और ये सब मसाले जो हैं वो सीख गए हैं और इसमें से खुशबू बहुत अच्छी आ रही है।
अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। अभी हमारी कढ़ाई गर्म है, इसमें ही हम जो पीली सरसों होती है वो डाल देंगे। अगर आपके पास में पीली राई दाल है तो वो भी आप ले सकते हैं, अगर साबुत है तो वो ले सकते हैं, अगर नहीं है तो आप काली वाली सरसों भी ले सकते हैं। इसको भी हम इसमें थोड़ा सा सेक लेंगे। तो देखिए हमने इसे सेक ली है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल देते हैं और ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अभी इस समय कढ़ाई हमारी गर्म है, इसमें हम आधी चम्मच कलौंजी लेंगे और आधा चम्मच ही हम इसमें मेथी दाना लेंगे। अगर आपके पास कुटा हुआ है तो आप कुटा हुआ ले सकते हैं। तो इसको हम इसी गर्म कढ़ाई में सेक लेंगे, क्योंकि इसे ज़्यादा नहीं सेका जाता है वरना ये टेस्ट में कड़वे लगते हैं। तो इसको हम सिर्फ हल्का सा गर्म करेंगे और इसको भी हम निकाल लेंगे। लबेड़े हमारे देखिए सूख गए हैं, इसमें से पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अब इसकी जो कैप है हम इस तरीके से निकाल देंगे। कैप इसकी बहुत आसानी से निकल जाती है। अगर इसको हम पहले निकाल देते कैप को तो इसमें से लिसलिसापन निकल आता। अब इसकी कैप निकालनी हमें बहुत ज़रूरी है, तभी इसमें अचार का जो मसाला है उसका टेस्ट और फ्लेवर दोनों ही इसमें अच्छे से आएंगे। तो इसी सभी की हम कैप इस तरीके से निकाल लेंगे। हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर बाद में कीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से हमने सभी लबेड़े के कैप निकाल लिए हैं। एक हम ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें हम टू टेबल स्पून बारीक वाली राई होती है जो लाल वाली वो लेंगे और इसको हम बिल्कुल बारीक ग्राइंड कर लेंगे। बारीक ग्राइंड करने से एक फ़ायदा होता है कि जो अचार के ऊपर मसाला चिपकेगा वो बहुत अच्छे से चिपक जाएगा और काली वाली राई जो होती है इससे ही हमारा अचार खट्टा होता है। तो इसको हम बारीक ग्राइंड कर लेंगे और एक प्लेट में इसको हम निकाल लेंगे। अभी हमने जो सौंफ वगैरह सेक कर रखी थी वो भी देखिए ठंडी हो गई है। अब इसी ग्राइंडर जार में इसको भी हम डालेंगे। इनको हम अलग-अलग इसलिए पीस रहे हैं क्योंकि राई को हमको बिल्कुल बारीक पीसना था और इसको हमें थोड़ा दरदरा सा पीसना है। जब ये थोड़ा मोटा दरदरा सा अचार में मुंह में आता है सौंफ वगैरह तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है और इसी प्लेट में इसको भी हम निकाल लेंगे। अब कलौंजी है और मेथी दाना, इसको हम बिल्कुल नहीं पीसेंगे, इसको हम इसमें ऐसे ही डालेंगे। अब टू टी स्पून इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, इससे इसमें कलर बहुत अच्छा आता है।
तो देखने में बहुत अच्छा लगता है। वन टीस्पून इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, टू टीस्पून इसमें काला नमक डालेंगे और टू टीस्पून इसमें हम सफ़ेद वाला नमक डालेंगे और इन सभी को हम मिक्स कर लेंगे। नमक आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम कर सकते हैं। अगर नमक कम होता है अचार में तो हमारा जो अचार है वो ख़राब हो सकता है, तो इसलिए हमें मसाले में नमक ज़्यादा रखना है। अब इसी कढ़ाई को हम गर्म करने के लिए रख देंगे। इसमें हम एक कप से डेढ़ कप करीब हम तेल डालेंगे। तेल अचार में हमेशा सरसों का डाला जाता है, मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल करा जाता है। इसको हम इतना गर्म करेंगे कि इसमें से अच्छे से धुआं निकलने लगेगा। इसमें धुआं निकलना बहुत ज़रूरी है। जब इसमें धुआं निकलने लगेगा तो गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इस तेल को हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये हल्का सा ठंडा रहेगा, गुनगुना रहेगा, तब इसको हम अचार में इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए हमारा तेल हल्का सा ठंडा हो गया है। अब इसमें हम एक चम्मच भर के हींग डालेंगे। हींग का टेस्ट इसमें अचार में बहुत अच्छा आता है और हींग को हम थोड़ा सा इस तरीके से घुमा लेंगे तो हींग हमारी इसमें अच्छे से सीख जाएगी। अब इसमें हम सबसे पहले जो हमने मसाला सेक कर रखा था वो इसमें डाल देंगे। तेल अभी हमारा हल्का गुनगुना है तो इसमें हम इसको मिक्स कर लेंगे तो हमारा मसाला इसमें फिर से अच्छे से सीख जाएगा और इसमें से खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। ऐसा करने से जो हमारा मसाला है वो बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। इसको आप इसी तरीके से बनाइए, आपका अचार बिल्कुल भी सालों साल ख़राब नहीं होगा, बोरियत से खाने में जान डाल देगा। तो आप इस तरीके से इसको मिक्स कर लें और इसको ठंडा होने के लिए रख दें। जब ये ठंडा हो जाए तो इसमें एक चम्मच भर के आमचूर पाउडर डालें। ऐसा करने से इसमें थोड़ी खट्टापन आ जाएगा। अगर आप आमचूर नहीं डालना चाहते हैं तो एक आप कच्चा आम लें, उसको बारीक ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो आ, जब आम इसमें डालेंगे आप ग्रेट करके तो अचार बनने में थोड़ा ज़्यादा लंबा समय लगेगा, करीब आठ दिन लग जाएंगे। आमचूर डालने से हमारा दो दिन में अचार बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए इसमें हमने लबेड़े अपने डाल लिए हैं और लबेड़े डालकर इनको हम इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं। जब मैंने इसमें लबेड़े डाले थे तो मैं अपना कैमरा ऑन करना भूल गई थी, तो इसलिए मैं इसकी वीडियो नहीं बना पाई हूँ। तो इसको हमको सिर्फ डालकर मिक्स करना है। हमारा जब मसाला ठंडा हो जाएगा तभी इसे हमें डालना है। तो देखिए हमारा कितना अच्छा अचार बनकर तैयार हुआ है। जब आप इसको बॉटल में भरेंगे तो इस अचार में आप देखेंगे कि तेल ऊपर तैरने लगेगा और अचार जो है वो नीचे बैठ जाएगा। कुछ समय में अचार गल जाता है और तेल अपने आप ही ऊपर आ जाता है। अगर तेल उस समय पर कम लगे तो आप तेल को गर्म करके ठंडा करके फिर डाल दीजिएगा, वरना आपके पास और कोई अचार हो तो उसमें भी तेल घर में होता है, अचार में तेल कभी भी ख़राब नहीं होता है, तो उस तेल को भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए हमारा अचार कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है, सालों साल चलने वाला अचार है। आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। ये दो दिन बाद हमारा अचार बिल्कुल कंप्लीट बनकर तैयार हो जाएगा और इसको आप डब्बे में भरकर रख दीजिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। तो आप इसको इस तरीके से बनाइए, राजस्थान में इसी तरीके से अचार बनाया जाता है और आपके बोरियत से खाने को बहुत स्वादिष्ट बना देता है। ये सीजनेबल अचार है। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। अगर रेसिपी पसंद आती है तो बाद में इसे आप लाइक शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी नई वीडियो के साथ।